Hello everyone, welcome back to my channel triple seven soul tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए टॉपिक है um, आपके PARTNER की currentfeelings क्या हैं आपको लेकर अभी राइट नाउ, ये मैं पता लगाऊंगी। क्या फील कर रहे हैं, क्या currentfeelings हैं और मैसेजेस क्या देंगे आपको। तो इस पर बात कर लेते हैं, ये रीडिंग कर लेते हैं और देखते हैं क्या आता है। पर शुरू करने से पहले गाइस बता दूं कि ये जनरल रीडिंग है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और रीडिंग timeless है, तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। Justice, lovers, strength, back to back major arcana से कार्ड्स आए अब तक तीनों। Three of pentacles, okay, temperance and eight of wands, page of pentacles, star and four of swords and nine of swords. Knight of wands है बॉटम ऑफ द डेक से। यहाँ पे एक्वेरियस, सैजिटेरियस, जेमिनाई, लिब्रा, ये साइन तो मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस तो यहाँ पर आ ही गया है। इसके अलावा सैजिटेरियस है, लियो भी है। ये मेजर साइन, मेजर आर्काना से साइन आए हैं। बाकी मुझे यहाँ पे अर्थ, एयर, फायर दिख रहा है, वाटर नहीं दिख रहा है, बट वाटर साइन भी हो सकता है क्योंकि ये कलेक्टिव है रीडिंग, तो आपको रीडिंग पर focus करना है। और यहाँ पर ट्विन फ्लेम कनेक्शन भी निकल कर आया है, तो जो लोग ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हैं उनके साथ तो ये रीडिंग मैच कर सकती है। गाइज यहाँ पे ना ऐसा, ऐसी वाइब आ रही है, प्यार भी है लेकिन तकरार भी है, कुछ इस तरह का कनेक्शन अभी फीलिंग्स दिख रही है। प्यार तो करते हैं ठीक है, लेकिन या तो सरेंडर कर दिया ये कनेक्शन, हो सकता है कुछ प्रॉब्लम्स हों, क्योंकि मुझे तो प्रॉब्लम दिख रही है इन दोनों कार्ड से। प्रॉब्लम है अभी कनेक्शन में कुछ ना कुछ, या तो आपके पर्सन छुपा रहे हैं आपसे कुछ, या फिर बातें नहीं बता रहे हैं, या फिर कुछ ऐसा सिनेरियो आ गया है जहाँ पे दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है। कुछ इस तरह का सिचुएशन मुझे यहाँ पर दिख रहा है। हो सकता है आपके वर्क रिलेटेड प्रॉब्लम कुछ आ रही हैं दोनों की लाइफ में, दैट इज़ वाई आप लोगों को यूनिवर्स या डिवाइन अलाउ नहीं कर रहे हैं कि आपका, आप दोनों अच्छे से बात कर सकें, because you have lot of work to do first.
ठीक है, अपनी विशेस पर काम कर रहे हैं या तो आपके PARTNER या आप काम कर रहे हैं, दैट इज़ वाई अभी कोई मूवमेंट दिख नहीं रही है। इवन आप दोनों बात करना चाहते हो एक दूसरे से, लेकिन बात नहीं कर पा रहे हो। बॉटम ऑफ द डेक से है नाइट ऑफ वॉन्ड्स। ये पर्सन आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन और रोमांटिक फीलिंग्स भी रखते हैं आपको लेकर, लेकिन फ़िलहाल जो बात है वो है नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन। ऐसे में ना आपको इस पर्सन को परेशान नहीं करना चाहिए अगर ऐसा है तो। अगर ये पर्सन नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन लेकर आ रहे हैं तो आपको ये बात समझकर आगे बढ़ जाना चाहिए, इसको ज़्यादा परेशान नहीं करना चाहिए और अपनी हीलिंग पर ज़्यादा focus करना चाहिए, क्योंकि ये, ये, यही अभी सिनेरियो अभी दिख रहा है यहाँ पर, क्योंकि आप दोनों को स्ट्रेंथ की ज़रूरत पड़ रही है, क्योंकि आप दोनों बात नहीं कर रहे हो। और ये चीज़ तो खैर आपको परेशान करती है दोनों को ही जब आप बात नहीं करते हो, लेकिन सिनेरियो ही ऐसा आ गया है। हो सकता है इनके वर्क एरिया की वजह से कुछ इश्यूज आए हैं जिसकी वजह से ये आपको, आप, आपसे बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि मन तो है इसका बात करने का, ये चीज़ तो मुझे दिख रही है, पर शायद ही खुद को रोक रहे हैं या फिर सब्र कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, बट आपसे बात नहीं कर रहे। अभी मुझे ये चीज़ें यहाँ पर शो हो रही हैं, बातचीत बंद है आप दोनों के बीच में, पर प्यार है यहाँ पर। ऐसा नहीं कि बात बंद है तो प्यार ख़त्म हो गया, ठीक है, और आगे कुछ हो नहीं पाएगा। आज बात बंद हुई है तो कल हो जाएगी, वो उसकी उस चीज़ को लेके इतनी टेंशन मत करो। लेकिन अभी का सिनेरियो समझने की कोशिश करो और ये समझने की कोशिश करो, क्योंकि पहला ही कार्ड जस्टिस का कार्ड था ना, डिवाइन चाहते क्या है कि आपको क्या करना चाहिए, इस चीज़ पर ज़्यादा focus करो अभी आप। बाकी तो देखो पत्ता भी भगवान की मर्जी से हिलता है। अगर आप दोनों बात कर रहे हो जब तो भी भगवान की मर्जी है, नहीं कर रहे हो तो भी भगवान की मर्जी है। तो यहाँ पे भगवान की मर्जी को एक्सेप्ट कर कर आप आगे बढ़िए और अपने मेन पर्पस पर ज़्यादा से ज़्यादा focus लगाइए, क्योंकि हो सकता है आपको ये टाइम दिया जा रहा है दोनों को कि आप अपनी अपनी जो भी स्ट्रगल्स हैं उनको ख़त्म कर दो। पर अगर इस पर्सन की करंट फीलिंग के बारे में बात करूँ तो इसका तो मन है आपसे बात करने का, बट बट ये कर नहीं पा रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ें यहाँ पर आई हैं। और देख लेती हूँ उसकी डीप फीलिंग्स क्या हैं आपको लेकर यहाँ से। वर्थीनेस, देखो ऐसा नहीं कि आपके अंदर वर्थ नहीं है या आप इंटेलिजेंट नहीं है और आपको ये पर्सन समझते हैं कि आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, ऐसा तो कुछ है नहीं। आपकी रिस्पेक्ट भी करते हैं, आप में वर्थ है, ये तभी आपको अब, अब, अभी तक तभी आपके साथ कांटेक्ट में है। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन आ रही है तो हो सकता है कि खुद को चेंज करने के लिए, हो सकता है कि इस पर्सन को अपने कुछ पर्सनल इश्यूज या खुद को खुद में कुछ चेंजेस लेकर आने हैं, ये चीज़ें हो सकती हैं। पर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन दिख रहा है, सेक्सुअल अट्रैक्शन दिख रहा है, रोमांटिक फीलिंग्स दिख रही है, जैसे कि मैंने बता ही दिया था आपको। ये चीज़ तो फील कर रहे हैं ये पर्सन आपको लेकर।
अबंडेंस, और आपके साथ अबंडेंस भी पता है कि आप ही के साथ मिलेगी, खुशियाँ आपके साथ हैं, लेकिन अभी आप फ्री हो जाओ उस पर्सन से। ये मेन अभी मुझे मैसेज मिल रहा है यहाँ पर, क्योंकि ये, ये आपको कांटेक्ट कर नहीं रहे हैं। ऐसे में अगर आपने इनको ज़्यादा कांटेक्ट करा तो फिर ये पर्सन इरिटेट हो सकते हैं, आपको ब्लॉक भी कर सकते हैं फिर परेशान होकर। मत डिस्टर्ब करो, जो हो रहा है उसे होने दो, ठीक है। और अपने पर्पस पे ज़्यादा focus रखिए आप, परेशान मत हो ज़्यादा। पैशन, क्योंकि आप दोनों ही एक दूसरे के लिए पैशनेट हो। Okay, and we have romantic feelings. अपने आप आ जाएंगे ये पर्सन आपके पास, अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन आ भी गई है अभी, अप, अपने आप वापस आएंगे ये। Getting to know each other, क्योंकि इसको आपको और गहराई से जानना है, ठीक है, इसी वजह से। Love first yourself. लेकिन अगर आपको इस पर्सन को पाना है ना, कोई बात नहीं है, सेपरेशन आ गया, इट, इट्स ओके, बट आप पहले अपने आप से प्यार करना सीखो, खुद की वैल्यू ज़्यादा से ज़्यादा करो। जब आप अपनी वैल्यू करोगे, अपने आप से प्यार करोगे, तभी आप ये प्यार डिजर्व कर सकते हैं। कुछ ऐसी सिचुएशन आ रही है, हो सकता है भगवान ने ये कंडीशन लगा दी है कि पहले आप खुद से प्यार करोगे, खुद के पर्सनल इश्यूज ठीक करोगे, देन आप ये डिजर्व कर सकते हो इस प्यार को। But you deserve this love, आप डिजर्व करते हो, तभी इतना आगे बढ़ गए हो। आपका ट्विन फ्लेम कनेक्शन भी दिख रहा है यहाँ पे, आप दोनों एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट भी दिख रहे हैं और, uh, रोमांटिक फीलिंग्स भी हैं, वर्थी हैं आप, तभी तो ये इतना आगे बढ़ रहा है कनेक्शन। और आप दोनों का कनेक्शन स्पिरिचुअल कनेक्शन है, आप में से ज़्यादातर लोग स्पिरिचुअल कनेक्शन में ही दिख रहे हो। लेकिन अभी आपके जो PARTNER की जो current feelings है वो यही है कि वो आपसे बात नहीं करना चाहते हैं, और आपको भी इस चीज़ को समझ के इनको फोर्स नहीं करना कि ये इनसे आपकी, आप मतलब आपके PARTNER आपसे बात करें, आपको फोर्स नहीं करना, ये अपने आप ही आपसे बात करने आएंगे, क्योंकि यहाँ प्यार अभी भी है आप दोनों के बीच में, पैशनेट हो, रोमांटिक फीलिंग्स हैं, आप दोनों एक दूसरे को जानना चाहते हो, ठीक है। और जो भी सेपरेशन अभी है ये टेम्परेरी है, ये ख़त्म हो जाएगा, तो इस चीज़ में बिलीव रखो और आगे बढ़ो। कुछ मैसेजेस देख लेते हैं यहाँ से अभी। You are my soulmate, देखो अब तो सोलमेट भी कह दिया इन्होंने आपको, सोलमेट कनेक्शन है, इसलिए कभी सेपरेशन कभी मतलब इन एंड आउट वाली कंडीशन है अभी, इसको एक्सेप्ट कर लो। You never let me feel lonely, You are funny, आपको देखो फनी भी कह रहे हैं। You, uh, you make me a better person, आप ही की वजह से बेटर पर्सन भी बने हैं। आप दोनों ने एक दूसरे को बहुत ज़्यादा संभाला है। एंड देखो यू आर माई स्ट्रेंथ, आपको अपनी स्ट्रेंथ भी कह रहे हैं। You are very cute and adorable, आपको क्यूट एंड अडोरेबल भी कह रहे हैं। और देखो ये भी कह रहे हैं कि आप इनको बहुत ध्यान से सुनते हो। You you listen to me well, you listen to me well. Okay, तो यहाँ पे गाइस मुझे नहीं लगता कि बहुत कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है, हाँ, बट नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन आई है, ये जल्दी खत्म भी हो जाएगी और आप ही के पर्सन खुद आएंगे आपके पास। सो डोंट वरी, टेंशन मत लो, बस अपने पर्पस पे ज़्यादा focus रखिए। Okay, this is your reading, I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो। तो अभी के लिए गाइस बस इतना ही, बाय, टेक केयर।